सबसे पहले बात करें अगर नाम करेक्शन की, तो नाम करेक्शन में अगर आप इस डॉक्यूमेंट्स को लगाकर अपना आधार करेक्शन करते हैं तो यहाँ पर जो आपका आधार करेक्शन है वो रिजेक्ट हो जाता है, आपका आधार करेक्शन नहीं होगा। हाय फ्रेंड्स, मैं अनुज शर्मा एक बार फिर स्वागत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल Online society में। हमारा जो आधार कार्ड होता है उसमें तीन तरह के करेक्शन हमारे होते हैं और तीनों तरह के करेक्शन के लिए हमें अलग अलग तीनों तरह के डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। पहला जो करेक्शन होता है वो हमारा नाम का करेक्शन होता है, जिसमें हम आइडेंटिटी प्रूफ का कोई डॉक्यूमेंट लगाना होता है। दूसरा करेक्शन होता है हमारा डेट ऑफ बर्थ का, जिसमें हमें proof of date of birth लगानी होती है। और तीसरा जो बैक साइड होता है आधार का, इसमें चाहे आपका पति या फिर पिता का नाम हो या फिर आपका पूरा एड्रेस, वो पूरा एड्रेस में ही आता है। उसमें आपको कुछ भी करेक्शन करना होता है तो यहाँ पर आपको प्रूफ ऑफ एड्रेस की ही ज़रूरत पड़ती है। तो कुल मिला के यहाँ पर हमारे तीन तरह के आधार कार्ड के करेक्शन होते हैं और तीन तरह के करेक्शन में हमें अलग अलग डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। फिर जो आधार करेक्शन के valid Documets हैं उनकी लिस्ट काफ़ी लंबी चौड़ी है, लिंक आपको Video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ पर जाकर PDF download करेंगे तो यहाँ पर आपको कई सारे डॉक्यूमेंट्स देखने के लिए मिल जाएंगे। आप proof of identity, proof of date of birth, proof of address, अलग अलग डॉक्यूमेंट्स लगाकर अपने आधार को करेक्शन करा सकते हैं। इन्हीं सारे डॉक्यूमेंट्स में फ्रेंड्स हमारा एक डॉक्यूमेंट होता है जो UID के फॉर्मेट में एक हमारा फॉर्म होता है। साथ इस फॉर्म को हम अपने ग्राम पंचायत प्रधान से वेरीफाई करा सकते हैं, अपने MLA या फिर MLC से वेरीफाई करा सकते हैं, या फिर अपने तहसीलदार से वेरीफाई करा के आधार करेक्शन के लिए यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वैसे तो अगर आप आधार अपडेट के valid Documets की लिस्ट देखेंगे तो यहाँ पर आपको proof of identity, proof of date of birth और प्रूफ ऑफ एड्रेस तीनों में ही ये फॉर्म देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स आज की इस Video में आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से बताऊँगा कि इस फॉर्म के जरिए आप किन किन चीज़ों का करेक्शन कर सकते हैं और किन किन चीज़ों में यहाँ पर इस फॉर्म का आप यूज नहीं कर सकते हैं। और साथ ही यहाँ पर आपको मैं ये भी बताऊंगा कि आप जो आधार करेक्शन है आपके लिए सबसे सही डॉक्यूमेंट कौन सा रहेगा, जिस डॉक्यूमेंट को अपलोड करके आप आसानी से आपका 99% चांस रहेंगे कि आपका आधार करेक्शन हो जाए। यहाँ पर आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट नहीं होगा आधार करेक्शन। और फ्रेंड्स यहाँ पर एक बात और क्लियर कर दूँ, मैं यहाँ पर आपको जो भी बात बताने वाला हूँ वो आधार करेक्शन के जो डेमोग्राफिक ऑनलाइन अपडेट होता है उसके बारे में बता रहा हूँ। यहाँ पर जो हमारा आधार enrolment सेंटर में जो अपडेट होता है उसकी बात मैं यहाँ पर नहीं कर रहा हूँ, ये केवल मैं ऑनलाइन अपडेट के बारे में ही बात कर रहा हूँ जो हमारा डॉक्यूमेंट्स है यहाँ पर यूज। सबसे पहले बात करें अगर नाम करेक्शन की, तो नाम करेक्शन में अगर आप इस डॉक्यूमेंट्स को लगाकर अपना आधार करेक्शन करते हैं तो यहाँ पर जो आपका आधार करेक्शन है वो रिजेक्ट हो जाता है, आपका आधार करेक्शन नहीं होगा। लेकिन कुछ केस में यहाँ पर आपका आधार करेक्शन हो भी जाता है, वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ किस तरह के आधार करेक्शन हमारे जो है नाम वाले इस फॉर्म से सही हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे अगर आपका नाम कुछ भी है उसमें आपको स्पेलिंग मिस्टेक है वो सही करानी है। जैसे आप मान लीजिए आपका नाम रहीम है तो आपके नाम की स्पेलिंग है RAHEEM। तो इस तरह से अगर आप डबल ई की जगह आई कराना चाहते हैं या फिर आपका आई है उसकी जगह आप डबल ई कराना चाहते हैं, तो इस तरह की जो आपकी छोटी छोटी स्पेलिंग मिस्टेक्स होती हैं, जैसे आपका नाम राम किशोर है तो राम और किशोर मिला हुआ लिखा है, अगर आपको दोनों के बीच स्पेस कराना है राम किशोर, तो इस तरह के जो छोटे छोटे करेक्शन होते हैं आधार में नाम के, वो करेक्शन आप इजीली कर पाएंगे इस फॉर्म के जरिए। जैसे अगर आप पूरा नाम चेंज करना चाहते हैं, आपका नाम राम है, आप बदल के नाम श्याम करना चाहते हैं, तो इस तरह के जो आपके पूरे पूरे नाम चेंज होते हैं उस तरह में आप इस डॉक्यूमेंट्स को अपलोड ना ही करें तो बेहतर होगा, क्योंकि इससे आपका जो आधार करेक्शन रिजेक्ट हो जाएगा, ऐसे में आपका आधार करेक्शन नहीं हो पाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी जो स्पेलिंग मिस्टेक है छोटी बड़ी, तो इस तरह से आप आधार करेक्शन करेंगे तो यहाँ पर आपका जो आधार है वो आसानी से यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा इस फॉर्म के जरिए। दूसरी बात करें फ्रेंड्स यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ की, तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने एक दिन के लिए डेट ऑफ बर्थ का भी यूज करके देख लिया है और जिनका 2-3 महीने का अंतर था उनके भी डेट ऑफ बर्थ का यूज करके देख लिया है। दोनों ही केसों में यहाँ पर जो हमारा आधार करेक्शन है डेट ऑफ बर्थ का भी इस फॉर्म से रिजेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पर ये वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं मानते हैं। यहाँ पर जो ऑनलाइन डेमोग्राफिक हम अपडेट करते हैं तो उस फॉर्म में डेट ऑफ बर्थ में आप इस फॉर्म का यूज नहीं कर सकते। अगर आप चाहें तो इसका यूज करके देख सकते हैं, आपका करेक्शन हो जाए तो अच्छी बात है, लेकिन मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस की बात करूँ तो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ का करेक्शन इस फॉर्म से नहीं होता है। तीसरा फ्रेंड्स यहाँ पर बात करें एड्रेस की, तो एड्रेस का भी यहाँ पर सेम है, आपका सेम गांव है, यहाँ पर आपका गली मोहल्ले का करेक्शन होना है तो उस तरह का करेक्शन यहाँ पर आपका हो जाता है। अगर आपका गांव शहर पूरा जिला वगैरह सारा चेंज हो रहा है तो इस तरह के करेक्शन जो है इस फॉर्म से नहीं हो पाते हैं। आपका छोटा मोटा करेक्शन होता है, जैसे आप उसी गाँव में रह रहे हैं, अपना मोहल्ला गली वगैरह चेंज करानी है तो इस तरह का करेक्शन छोटे मोटे इस फॉर्म से हो जाते हैं, लेकिन पूरा करेक्शन आप चाहें एड्रेस का तो वो इस फॉर्म से नहीं हो पाता है। तो फ्रेंड्स अब मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ आप कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स का यूज कर सकते हैं ऑनलाइन डेमोग्राफिक अपडेट में, ताकि जो आपका आधार है वो सही से करेक्शन हो जाए एक ही बार में, आपको बार बार रिजेक्शन का सामना नहीं करना। सबसे पहले बात करें प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में, तो प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में यहाँ पर आप 2-3 तरह के डॉक्यूमेंट्स यूज कर सकते हैं जिससे आपका जो आधार है वो एक बार में ही सही हो जाएगा, आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट नहीं होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आता है राशन कार्ड। अगर आपका नाम राशन कार्ड में सही है, आधार कार्ड में थोड़ा बहुत गलत है, तो आप राशन कार्ड का लगाकर आधार कार्ड को सही कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पर आपका पैन कार्ड, अगर आपका पैन कार्ड पहले का बना हुआ है तो आप पैन कार्ड का भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं। और तीसरा यहाँ पर आता है आपका पहचान पत्र, जो कि यहाँ पर 3 ईजिली डॉक्यूमेंट्स हैं। अगर 3 डॉक्यूमेंट्स में आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट होता है तो यहाँ पर आप ईजिली ऑनलाइन डेमोग्राफिक अपडेट कर पाएंगे अपने नाम में। लेकिन फ्रेंड्स इसके अलावा आपको तीनों में से कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो यहाँ पर आपका कोई भी वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं है जिससे आप ऑनलाइन वेरिफिकेशन करवा पाएँ। इसके लिए आपके पास 2 ऑप्शन बचते हैं, या तो आप उसी वाले फॉर्म को अपने प्रधान से वेरीफाई करा के आधार एनरोलमेंट पर अपना आधार सही कराएँ, या फिर आप अगर पढ़ाई कर रहे हैं तो ऐसे में आप अपना आईडी प्रूफ ले जाके, जो कॉलेज वाली हमारी आईडी होती है I card, उसे ले जाकर आप जो आधार एनरोलमेंट सेंटर है वहाँ पर जाकर अपना आधार करेक्शन करा सकते हैं। लेकिन जो I card है वो हमारा ऑनलाइन में वैलिड नहीं माना जाता है। दूसरा फ्रेंड्स बात करें डेट ऑफ बर्थ की, तो डेट ऑफ बर्थ में भी यहाँ पर आपको सेम तरह के डॉक्यूमेंट्स देखने के मिल जाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर आपका पैन कार्ड आ जाता है, आपका पहचान पत्र आ जाता है, थर्ड नंबर पर यहाँ पर आपका हाई स्कूल की मार्कशीट और डेट और यहाँ पर आपका बर्थ सर्टिफिकेट। यहाँ पर फ्रेंड्स ये दो डॉक्यूमेंट्स हैं, बर्थ सर्टिफिकेट और हाई स्कूल की मार्कशीट। इसमें आपका जो आधार है 100% सही हो जाता है। इसमें आपका 1% भी चांस नहीं होता कि आपका जो आधार है वो वो कैंसिल हो जाए। तो फ्रेंड्स इन चारों डॉक्यूमेंट्स में आपके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं होता तो सेम यहाँ पर मैं आपको कहूँगा आप बेहतर होगा अगर आप ऑनलाइन डेमोग्राफिक अपडेट कराना चाहते हैं तो उसके लिए अपना बर्थ सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। अगर आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट नहीं होता है तो वही वाला सेम फॉर्म आप डाउनलोड करके प्रधान से वेरीफाई करा के आप आधार enrolment पर सेंटर पर अपने आधार को करेक्शन करवा सकते हैं, वहाँ पर आपका आधार करेक्शन हो जाएगा, लेकिन ऑनलाइन यहाँ पर आपका आधार करेक्शन नहीं हो पाएगा। थर्ड बात करें एड्रेस की, तो एड्रेस में भी यहाँ पर आपको लगभग सेम डॉक्यूमेंट्स ही देखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पर सबसे पहला जो valid डॉक्यूमेंट माना जाता है वो है यहाँ पर आपका पहचान पत्र। पहचान पत्र अगर आपके पास नहीं है तो यहाँ पर आप राशन कार्ड लगा सकते हैं। अगर आपका राशन कार्ड नहीं है तो यहाँ पर आपको जो सबसे बेस्ट ऑप्शन रहता है आधार करेक्शन में एड्रेस के लिए, चाहे आपको अपना नाम सही करना हो या पूरा एड्रेस चेंज करना हो, वो होता है मूल निवास। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो मूल निवास है सबसे इजी और सबसे अच्छा तरीका है और 100% चांस रहता है इसमें आपका आधार करेक्शन कैंसिल नहीं होता है, आपका आधार करेक्शन ईजिली हो जाता है। तो सबसे ज़्यादा फ्रेंड्स दिक्कत उन लोगों को आधार करेक्शन में होती है जिनकी नई नई शादी हुई है, तो उनका मायके का एड्रेस चेंज होकर अब ससुराल का होना है, तो उस केस में आप उनका मूल निवास बना सकते हैं या फिर बनवा सकते हैं। मूल निवास फ्रेंड्स आप इस तरह से बना सकते हैं, आप एक प्रधान से पैड लिखवा सकते हैं, उसे लगाकर आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। Then उसके बाद आपके जो लेखपाल लगते हैं एरिया के, उनसे बात कर सकते हैं, जाकर उनसे बात करेंगे तो आपका जो मूल निवास है वो इजीली बन जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप डायरेक्टली आधार करेक्शन करते हैं तो यहाँ पर आपको कोई बात करने का मौका नहीं मिलता है, यहाँ पर जो आपका आधार है वो रिजेक्ट कर दिया जाता है उस फॉर्म से। तो इजीली यही होगा कि आप सबसे पहले मूल निवास बनवा लीजिए, मूल निवास बनवाने के बाद जो आपका आधार करेक्शन है एड्रेस वो आसानी से हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यही थे कुछ डॉक्यूमेंट जिनको लगाकर आप अपने आधार कार्ड को करेक्शन करेंगे तो आपका जो आधार है 100% करेक्शन हो जाएगा, आपका बार बार आधार करेक्शन रिजेक्ट नहीं होगा। साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने आपको ये भी बता दिया कि ये फॉर्म लगाकर आप ऑनलाइन डेमोग्राफिक में क्या क्या अपडेट कर सकते हैं। तो I hope friends आपको video में बताई हुई जानकारी अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको video पसंद आई तो video को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार visit कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी नॉलेजफुल वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। मिलते हैं आपसे ऐसी किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।